तो दोस्तों आपको वीडियो के कैप्सिन से आडिया लग गया होगा कि आज हम आपको कौन सा प्रोड़क्त दिखाने वाले हैं बॉक्स को ओपन करने से पहले अभी तक आपने माई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अगर आप Amazon या Flipkart में इसको सर्च करेंगे तो different sellers अपने नाम से इसको सेल कर रहे हैं और इसका जो price है वो vary करता है 600 से 800 रुपेस के बीच मैंने इसको परचेस किया है जब आपको open करके दिखाऊंगा तो आप खुद आइडिया लगा सकते हैं कि 700 रुपेस की worth item है या नहीं तो जैसे आपको लोता है box में कुछ भी information नहीं दी गई है इसको open करके आपको दिखाता हूँ कि अंदर किस तरीके से रखा होता है यह decoration वाली item जिसको आपने car, dashboard या अपने office space में भी अगर रखना चाते हैं तो रख सकते हैं तो उसको side करते हैं तो आपने देखा होगा कुछ इस तरीके का यह product है अब आपको अगर product दिखा हूँ तो आप देखेंगे कुछ इसमें इस तरीके से होता है तो basically इसमें है गया एक shape होता है और यह iceberg होता है जिसको shape को company कहते है मतलब जो भी इसको manufacture कर रहा है वो उसको कहते है यह titanic ship है और यह icebergs है तो यह कभी भी sync नहीं करेगा मतलब यह कभी भी do बेगा नहीं अगर मैं camera का angle change करूँ तो अफ़र आपको दिखाते हूँ कि क्या यह product है तो आपको इससे angle से proper समझ आ रहा हो गए कि क्या product है तो basically यह product को car dashboard होगारे में as a decoration piece यूज़ के जादा आप इसको अपने workstation होगरा में अगर office होगरा में रखना चाहते है या घर में decoration के purpose से रखने चाहते है तो रख सकते है और आप देखेंगे तो दिखने में हो सकते है आपको product अभी बड़ा लग रहा हो पकर actual में यह product बड़ा है मतलब अगर आप इसको car dashboard में रख रहे है तो दूर से यह चीज जो है आइसबेर का रख है तो कभी भी यह दोनों चीजे जो है डूबेंगे नहीं मतलब सिंक नहीं होंगे आप कितना भी इसको move कर लीजे मैं इसको कितना भी शेक कर लूँ प्रड़क्त को अगर आपको इस तरीके से दिखाऊं और जैसे भी रखूंगा तो यह ऐसे ही रहेगा श्यप आप देखेंगे किसी भी एंगल से आप रखिए वो ऐसे ही हमेशा रहेगा वह डूबेगा नहीं है आप देखेंगे अगर इसको मैं इस तरीके से शेक करके वापिस रखूं तो होगा क्या जो भी चीच देंस्ट है वो हमेशा नीचे रहेगी अगर मैं इसको इस तरीके से दिखाऊं तो आप देखेंगे दिखेंगे आपको लग रहा होगा कि इस तरीके से पानी में साइकल प्रून आ गया या पतनी क्या हो गया है बट आप देखेंगे जैसे स्कूर प्रखेंगे यह वापिस उपर ही रहेगा मतलब यह अंदर जाएगा नहीं मैं कितना भी इसको शेक कर लू इस्ते कि आप देखेंगे अभी पलेट भी गया है इस्ते कि आपको अगर फिट से करके कर रहा है और इस तरीके से वह मूव कर रहा है और कभी भी बहुत दूब नहीं रहा है तो आप इसको होम डिकोर या अगर गिफ्ट भी देना चाहते हैं तो दे सकते हैं अगर बैक साइट से दिखाऊं तो आप यहाँ पर देखेंगे इसको कंपनी ने कैसे फिल किया है पह नहीं बीस प्रोडक्क को सर्च करेंगे तो आपको इसको सर्च करना पड़ेगा Titanic, car, decoration, iceberg करके आप कुछ भी decoration फोगर करके सर्च करेंगे तो आपको यह प्रोडट देखेगा यह चाइना का प्रोडक्ट है रूपीज से 800 रूपीज का कुछ साल 900 रूपीज का भी साल कर रहे है तो मुझे वो थोड़ा प्राइस लगा बट चीज दिखने में और रखने में ये शोपीज के लिए पॉइंट अब इसके इसको रखने में अपने कार के डैश बूर्ड में रख रहे है और शिक किसा अब इसको अगर मूफ कर रहे है तो होगा क्या आप देखेंगे ऐसा लगेगा कि ये सम्मूंदर में शिप सेल कर रहा है और आइसबर्ग है और ये ऐसे मूफ करता रहेगा बट कभी भी पलटेगा नहीं आपको अगर एक और चीज़ करके दखाऊं तो आपको लग सकता है कि ये पलट जाए जैसे आप यहाँ पर देखेंगे बट ये प्रोड़क्ट कभी भी पलटेगा नहीं इसके अंदर जो शिप है मैं इसको जितना भी शिएक कर लूँ तो ये कभी भी पलटेगा नहीं तो अगर आप इसको लेना चाते हैं मैं डिस्क्रिप्शिन में इसका लिंक दे दूँगा और आपके मैं अगर कोई भी डाउट है इस प्रोड़क्ट से रिलेटिड तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कोई सकते हैं उसका जुरूर रॉप्लाइ करूँगा तो चलिए अप गाड़ी में चलते हैं और एक बार इसको गाड़ी में रिखके दिखाते हैं डैश्बोड में कि लुक वाइस कैसा लगता है ये प्रोड़क्ट तो इसको मैंने गाड़ी के डैश्बोड में डिरेक्ट प्लेस कर दिया है और अगर आप इसको पेस्ट करना जाए तो कर सकते है अपनी नीट के कॉर्ड़ी तो आप देखिए कि जैसे गाड़ी में रोड़ पर चल रही हो हरके से बंप आएंगी तो आपने आप ये मूव करता रहेगा